दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही मसुहूर एक्ट्रेस रिया बर्मा के फुल लाइफ इस्टेल और बायोग्राफी के बारे में दोस्तो इस वीडियो में मैं आप सभी को रिया बर्मा के बारे में सब कुछ बताने वाला हूँ और ये profession से actress और social media influencer है इनका जन्म 24 जुन 2004 को दिल्ली में हुआ था तो अभी 2024 के अनुसार इनकी ये जबी 20 साल है दोस्तो अगर बात करें इनके education के बारे में तो इन्होंने अपनी school की पढ़ाई दिल्ली के ही एक private school से पूरी की है और इन्होंने अपनी graduation भी दिल्ली से ही पूरी की है आईए दोस्तो अब आपको मिलवाते हैं इनके family से तो ये हैं इनके family के कुछ तस्विरे आप बात कर लेते हैं रिया वर्मा के career के बारे में और दर्सकों ने इनके पहले videos को ही Instagram पर काफी ज़्यदा पसंद किया और देखते ही देखते कुछी महिनों में इनके Instagram एकाउंट के उपर 2.4 मिलें से भी ज़्यदा follower कम्पिलीट हो गए फिर उसके बाद रिया वर्मा ने अपने college कम्पिलीट करने के बाद मुंबई चली गई और इन्होंने वहाँ पर काफी सारे audition दिये जिसके बाद इन्हें GTV के सोर अब से है दुगा में काम करने का मौका मिला जिसमें ये निगार के किरदार में नजर आ रही है और दर्तक इनके एक्टिंग को उस सो में काफी ज़दा पसंद भी कर रहे हैं और यही वज़ा है कि आज के डेट में रिया बर्मा किसी पहचान की मोहताज नहीं है और इनके चाहने वालो फैंस के संख्या करोरों में है दोस्तों आप बात कर लेते हैं रिया बर्मा के फीचकल स्टेटस के बारे में तो इनका हैट पांच फीट पांच इंच है और वज़न लगभग बावण के जी है और इनका eye color black है और hair color भी black है और religion से ये हिंदू है और nationality से इंडियन आप बात कर लेते हैं रिया वर्मा के relationship के बारे में तो दोस्तो रिया वर्मा भी single है और ये अपनी पूरी focus अपनी career के उपर दे रही है वही अगर बात करें इनके hobbies के बारे में तो इन्हें ट्रेवलिंग करना काफी जिदा पषण है अब बात कर लेते हैं कि रिया वर्मा अभी कहां रहती है तो दोस्तो मैं आप सभी को बता दू कि रिया वर्मा currently अभी मुंबई में रहती है आप बात कर लेते हैं इनके income के बारे में तो दोस्तो रिया बर्मा पर एपरिसोड में काम करने के लिए लगबक 40-45,000 रुपे चार्ज करती है और किसी भी brand promotion के लिए लगबक 30-35,000 रुपे चार्ज करती है तो दोस्तो अब आप सभी को क्या कहना है और आप सब को रिया बर्मा के बारे में जानकर कैसा लगा आप सब अपना राय हमें comment box में comment करके जरूर दिजेगा और दोस्तो अगर आप ये वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो मेरा चैनल को subscribe जरूर कर दिजेगा और अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो मेरा पेज को follow जरूर कर लिजेगा